Hello students, welcome to definite success Pathshala. आज की पाठशाला मैं लेकर आ रही हूँ, यानी कि आपकी हिंदी की टीचर रूपाली वर्मा। ये लग रही है पाठशाला आज की class 10th Hindi Couse A के लिए। हिंदी की जो कोर्स ए है उसमें हमारी दो बुक चलती हैं, क्षितिज और कृतिका। क्षितिज भाग दो और कृतिका भाग दो। अभी हम करा रहे हैं क्षितिज भाग दो। इसके गद्य खंड का हमारा अध्याय है lucknowi andaaz. इससे पहले वाले वीडियो में आप जो है एमसीक्यूज पढ़ चुके हैं इसी चैप्टर के, अच्छे से समझ लिया है। उससे पहले हमने एनसीईआरटी क्वेश्चंस कराए इसी चैप्टर के, और उससे पहले हमने ये चैप्टर आपको समझाया, यानी कि वन शॉट। इस चैप्टर को मैं लगभग अभी तक आपको तीन बार तीन अलग अलग वे से समझा चुकी हूँ। जहाँ हमने वन शॉट में चैप्टर आपको फटाफट समझाया, वही एनसीईआरटी में हमने आधा चैप्टर जो है क्वेश्चंस के ज़रिए समझ लिया। फिर जब हमने मल्टीपल चॉइस क्वेश्चंस किए तो उसके थ्रू भी हमने समझ लिया। तो एक तरीके से बहुत अच्छे से हम समझ चुके हैं अभी तक चैप्टर। अब हम करने जा रहे हैं मोस्ट इम्पॉर्टेंट, यानी कि ये पूरी तरीके से वर्णनात्मक प्रश्न का एक सेशन है आपका, जिसके अंतर्गत आप देखने वाले हैं कि जो क्वेश्चंस हमसे एग्जाम में पूछे जाते हैं उनके आंसर्स हम किस तरीके से बनाएंगे। ऐसा नहीं है कि भाई मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस तो हैं वो इसलिए क्योंकि एक्सपेक्टेड है कि आपसे पूछे जा सकते हैं, लेकिन अब हम ये कहें कि हंड्रेड परसेंट इसी से आ जाएगा, इट्स नॉट राइट. तो इसके लिए आपको करना क्या है कि आपको पहले इस वीडियो में जितने क्वेश्चंस आ रहे हैं उन्हें ठीक से समझना है और किस तरीके से उसके आंसर्स बनाने हैं, कैसी शब्दावली इस्तेमाल करनी है, इसे ध्यान देना है। हुँ? तो इसी तरीके से हमारी प्रैक्टिस हो जाएगी पूरी। तो शुरू करें। सबसे पहला जो हमारे पास में क्वेश्चन आ रहा है, लखनवी अंदाज पाठ के आधार पर बताइए कि लेखक ने खीरा खाने से मना क्यों किया। अब क्या था देखिए, हमारे लेखक जब रेल के डिब्बे में पहुंचे, यानी कि सेकंड क्लास कंपार्टमेंट में पहुंचे, तो सामने नवाब साहब बैठे थे। नवाब साहब ने बिल्कुल भी रुख नहीं मिलाया कि हाँ कोई व्यक्ति आता है तो हम हाय हेलो नहीं को तो कम से कम चेहरे के हाव भाव से ही ऐसा लगता है कि हाँ उनके आने से कोई तकलीफ नहीं। लेकिन हमारे लेखक के पहुंचने से नवाब साहब के चेहरे पर ऐसा भाव था जैसे लग रहा है कि बेकार ये व्यक्ति यहाँ आ गया, हमारे जो है ना एकांत में व्यवधान डाल दिया इस तरीके से। अब उन्होंने बात करने का कोई रुख नहीं लिया, कोई चुपचाप हमारे लेखक बैठ गए। अब उसके बाद उन्होंने जब पहले जब इंसान आया, आपने जब रुख नहीं मिलाया तो बाद में आप खीरा खाने को क्यों पूछ रहे हो? तो इसीलिए जब उन्होंने पूछा तो हमारे लेखक ने बहाना बनाकर मना कर दिया कि उनका हाजमा ठीक नहीं है। लेखक नवाब साहब के अकस्मात हुए भाव परिवर्तन को स्वीकार नहीं कर पा रहे थे। उन्हें लगा कि वे लेखक को की मामूली आदमी समझ रहे हैं, इसीलिए अपने स्वाभिमान की रक्षा करते हुए लेखक ने नवाब साहब के खीरा खाने के आग्रह को पहले अस्वीकार कर दिया था।
इसीलिए बाद में अनुकूल परिस्थितियां तथा खीरा खाने की इच्छा होते हुए भी लेखक ने आत्मसम्मान में नवाब साहब के आग्रह को दोबारा नकार यानी कि ठुकरा दिया। भाई पहले तो जब आपने रुख नहीं मिलाया, उसके बाद एक बाग नवाब साहब में जो परिवर्तन आया, इसलिए उन्होंने मना कर दिया कि नहीं ठीक है हम खीरा नहीं खाएंगे, बहाना बना दिया। फिर उसके बाद दोबारा उनसे पूछा गया लेखक से कि नवाब साहब ने पूछा कि आप खीरा खा लो, तो दोबारा उनका मन भी था, उसको खीरे को देख के खाने की इच्छा भी हो रही थी, लेकिन अपने आत्मसम्मान को बचाए रखने के लिए कि भाई हम एक बार मना कर चुके हैं और आप जो है बहुत मुझे मामूली इंसान समझ रहे हैं, इसलिए मैं खीरा नहीं खाऊंगा, तो उसको दोबारा भी उन्होंने इसी कारण से मना कर दिया कि मैं खीरा खाने वाला ही नहीं हूँ। प्रश्न संख्या दो है, lucknowi andaaz रचना में नवाब साहब की सनक को आप कहाँ तक उचित ठहराएंगे और क्यों? तो देखिए जो उन्होंने जो सनक दिखाई, मुझे नहीं लगता कि वो ऐसा करना चाहिए था, लेकिन चूंकि वो एक नवाब थे और अपनी झूठी शान को बनाए रखने के लिए उन्होंने ये चीज़ किया था। लेकिन हम ये कहें कि हर तरह की सनक खराब होती है तो सही नहीं, कभी-कभी सनक जो है वो बहुत कारगर भी सिद्ध होती हैं। लखनवी अंदाज पाठ में नवाब साहब की अपनी नवाबी शान और रईसी का झूठा दिखावा करने की सनक कतई उचित नहीं है, क्योंकि दूसरों को नीचा दिखाना मानवोचित आचरण नहीं कहा जा सकता। यानी कि एक इंसान का जो आचरण होता है सही तरीके का, वो ऐसा आचरण नहीं था। पहले नवाब साहब ने अकेले डिब्बे में खीरे खाने के लिए खरीदे थे, किंतु लेखक को सामने देखकर अपनी नवाबी शान का दिखावा करने की सनक में उन्होंने खीरे खाए बिना ही खिड़की से बाहर फेंक दिए। भाई अगर आपको खीरा खाना ही नहीं था, सिंपल एक फैक्ट ऐसे समझिए कि अगर मुझे कोई चीज़ इस्तेमाल नहीं करनी है तो मैं उसे खरीदूंगी ही नहीं, सिंपल सी चीज़ है ना। अब मान लो कोई भी चीज़ है, मैं जैसे यहाँ से गई मार्केट, ठीक है, आजकल खीरा वीरा तो हम लोग पर नहीं खाते, लेकिन ठीक है चलो भूख लगी है मार्केट में कुछ नहीं है तो चलो बर्गर खा लेते हैं या टिक्की बताशे खा लेते हैं, कुछ ऐसा चीज़ है। तो अगर मुझे नहीं खरीदना है, मुझे खाना नहीं है, तो मैं खरीदूंगी नहीं। वही चीज़ नवाब साहब पे होती है कि नवाब साहब को अगर वो खीरा खाना नहीं था तो उन्होंने क्यों खरीदा। अब यहाँ पर उनके साथ मजबूरी ये हो गई कि उन्होंने खीरा खरीदा तो खाने के लिए था, लेकिन उनके सामने बैठा हुआ एक मामूली इंसान उस खीरे को खाने के लिए मना कर देता है, इसलिए वो नवाब होते हुए उस खीरे को कैसे खा सकते हैं। इसीलिए उन्होंने अपनी झूठी शान को बनाए रखने, अपनी रईसी को बनाए रखने के लिए, अपनी नवाबी शान को बनाए रखने के लिए उन्होंने खीरे को सूंघ सूंघ कर बाहर फेंक दिया कि ठीक है तुम एक मामूली इंसान हो के मेरे खीरे खाने को मना कर रहे हो तो मैं भी अपनी नवाबी शान दिखाता हूँ, अपने पैसे से जो चीज़ खरीदी मैं उसे नहीं खाऊंगा और फेंक दूंगा, ये है मेरी रईसी। तो ये एक सनक है, ये सही सनक नहीं, इसको हम बिल्कुल भी कहीं से उचित नहीं ठहराएंगे।
प्रश्न संख्या तीन है, lucknowi andaaz पाठ के आधार पर बताइए कि लेखक ने यात्रा करने के लिए सेकंड क्लास का टिकट क्यों खरीदा। अब यहाँ पर जो आ रही बात, <coughs> हमारे लेखक जो हैं भाई वो तो रचनाकार हैं, तो उन्हें अपनी नई रचनाओं के बारे में सोचने के लिए एकांत चाहिए होता है। उनको सफ़र करना था तो उन्होंने सोचा कि भाई ये सफ़र में मैं चुपचाप एक खिड़की पकड़ लूँगा, बाहर प्राकृतिक नज़ारे देखता जाऊँगा और कुछ नई स्टोरी के बारे में सोच भी लूँगा। देखिए क्या होता है कि हमें अपने टाइम को यूटिलाइज़ करना, फालतू में नहीं वेस्ट करना है। अगर मान लो कोई काम हमारे टाइम फ्री भी है, अगर हम थिंकिंग का काम कर रहे हैं तो उस समय हम कर सकते हैं, तो उससे क्या होगा ना, हमारा समय जो है वो यूटिलाइज़ हो जाता है। तो वही चीज़ उन्होंने यहाँ पर कही कि मैं जो है वो सफ़र कर रहा था, तो सफ़र करने के दौरान वो नई कहानी सोच लेंगे इतनी देर में, इसीलिए उन्होंने एकांत चाहने के लिए सेकंड क्लास के डिब्बे का टिकट खरीदा, क्योंकि सेकंड क्लास में ज़्यादा लोग सफ़र नहीं करते हैं तो एक, एक सन्नाटा सा रहता है, तो इत्मीनान लग सकता है, ध्यान लग सकता है। लेखक एकांत में बैठकर नई कहानी के बारे में सोचना चाहता था, इसीलिए वह भीड़ से बचना चाहता था। इसके साथ ही वह खिड़की के बाहर प्राकृतिक दृश्यों का आनंद भी लेना चाहता था। इसी कारण उसने यात्रा करने के लिए सेकंड क्लास का टिकट खरीदा। उसे लगा था कि भाई सेकंड क्लास के डिब्बे में कोई नहीं होगा, मैं इत्मीनान से खिड़की के पास बैठूंगा, बाहर प्राकृतिक दृश्य का आनंद लूंगा और नई कहानी सोचूंगा, इसीलिए उन्होंने टिकट लिया था। प्रश्न संख्या चार है, lucknowi andaaz के पात्र नवाब साहब के व्यवहार पर अपने विचार लिखिए। अब इसमें जो इनका व्यवहार है, तो पहले तो व्यवहार बताने से पहले उनके कर्म बताने पड़ेंगे कि उन्होंने खीरे के साथ क्या किया, लेखक के साथ क्या किया। तो उनका व्यवहार जो था वो सब झूठा था, एक झूठी शान को वो रख रहे थे। नवाबी चली गई थी लेकिन वो नवाबी शान जो है वो अभी भी बरकरार थी। तो उनका जो व्यवहार था उसी पर आप टिप्पणी कर रहे हो। lucknowi andaaz के पात्र नवाब साहब ने साहब ने सफ़र में समय बिताने के लिए खीरे खरीदे और खीरे काफ़ी देर तक तौलिए पर यूं ही रखे रहने दिए। फिर उनको सावधानी से छीलकर फांकों को सजाया और उन फांकों पर जीरा मिला नमक मिर्च बुरक दिया। फिर सूंघ सूंघ कर उनको ट्रेन की खिड़की से बाहर फेंक दिया। हमारा विचार है कि उनका ये व्यवहार उनकी नज़ाकता और लखनवी संस्कृति के साथ ही उनकी जीवन शैली की कृत्रिमता और दिखावे की भी प्रदर्शनी करता है। नज़ाकत, यहाँ पर पहले समझिएगा नज़ाकत क्या होता है। नज़ाकत मतलब जो नरमी चीज़ें होती हैं, कहते हैं ना बहुत ही नाजुक से होते हैं नवाब साहब, वो नज़ाकत दिखाता है। लखनवी संस्कृति यानी कि नहीं आप लीजिए, जो पूछा गया उनकी लखनवी, उन्होंने सामने बैठे व्यक्ति से पूछा ना कि लीजिए आप खीरे खाइए। वो लखनवी संस्कृति के साथ ही उनकी जीवन शैली की कृत्रिमता यानी कि बनावट, वो अपना जीवन कितना ज़्यादा बनावटी जीते हैं, मतलब जो नैसर्गिक, जो हम लोग नेचुरल तरीके से जीते हैं वो नेचुरल उनके अंदर नहीं था, क्योंकि बनावट उनके क्या हुआ, बिना खाए उन्होंने सारे खीरे फेंक दिए और जो है वो चुपचाप लेट गए और उसके बाद भरे पेट की जो डकार लेते हैं उससे ये पता चलता है कि उनके जीवन में कितनी बनावट है। सिर्फ ये शो करने के लिए उन्होंने वो डकार ली थी, तो ये उनके जीवन शैली की बनावटता को दिखाता है। दिखावे को, को भी प्रदर्शित करता है, यानी कि वो शो ऑफ करना कि तुमने जो है एक नॉर्मल इंसान होते हुए खीरे खाने के लिए मना किया, मैं तो नवाब हूँ तो मैं तो अपने खरीदे खीरे जो है बस ऐसे ही फेंक दूंगा, तो वो अपना दिखावा उन्होंने किया। यह उनकी खानदानी रहस्य दिखाने का तरीका था कि हाँ मेरे पास बहुत पैसा है, मैं नवाब हूँ। नवाब साहब सामंती वर्ग के प्रतीक हैं जो आज भी अपनी झूठी शान बनाए रखना चाहता है। सामंती वर्ग क्या होता है? पहले क्या हुआ करते थे, राजा होते थे, आप सभी को पता है राजा होते थे। अब राजा के अंत के पास में बहुत सारा होता था, बहुत बहुत बड़ी जो प्रॉपर्टी होती थी जिसकी देखभाल उन्हें करनी है, लोगों की देखभाल करनी है, तो हर जगह तो वो नहीं बैठता था। वो क्या करता था, अपनी स्टेट की राजधानी में उसका महल होता था, वो वहाँ रहते थे और जगह जगह देखभाल के, मान लीजिए कि उसने पचास गांव जो है एक व्यक्ति के अंडर में दे दिए कि इन पचास गांवों से लगान वसूल करना, यहाँ के लोगों की तकलीफ देखना, उनको उनको सारी सुख सुविधा मुहैया कराना, ये उस व्यक्ति का काम होता था। तो वो व्यक्ति होता था सामंत। अब वो राजा के बिहाव में उतने पचास गांवों पर राज करता था, सारी चीज़ें। हाँ, उसके ऊपर राजा थे तो वो हुआ करते थे सामंत। अब सामंत भी क्या है, राजाओं की तरह ही शान शौकत, भाई राजा बहुत जहाँ शान शौकत रखते थे तो सामंत थोड़ा शान शौकत रखते थे, लेकिन उनके अंदर पास भी बहुत पैसा होता था, दिखावा होता था। तो सामंती चली गई, अर्थात अब सारा जो है वो सरकार के अंडर में आ गया। सरकार भाई जब देश आज़ाद हुआ तो भाई ये राजा वगैरह सब खत्म हो गए और सब कुछ एक गवर्नमेंट के अंडरटेकिंग में आ गया। और जो है ये जो सामंत हुआ करते थे उनसे भी उनकी सारी अधिकार चले गए। तो वही चीज़ उन्होंने बनाया कि सामंती नहीं रहे, लेकिन सामंत वर्ग का जो दिखावा था वो अभी बरकरार था। जो उन वो अपना जो एक दबदबा रखते थे वो अभी भी उन्होंने कायम करके रखा था। तो वही उन्होंने बताया इन सामंतों में ये नवाब भी आया करते थे, ठीक है ना। तो वही चीज़ नवाब साहब सामंती वर्ग के प्रतीक हैं, यानी कि ऐसे लोगों के जिनके नीचे बहुत सारे लोग जो है रहा करते थे, को आज भी अपनी झूठी शान बनाए रखना चाहते हैं। जो अपना उनकी उनकी प्रॉपर्टी चली गई, सब कुछ चला गया, राजकाज चला गया, लेकिन तब भी उन्होंने अपनी शान को बरकरार रखा हुआ है।
प्रश्न संख्या पाँच है, खीरा काटने में नवाब साहब की विशेषज्ञता का चित्रण अपने शब्दों में कीजिए। यानी कि उन्हें खीरा किस तरीके से काटा वो सारी चीज़ें। उन्होंने सबसे पहले क्या किया, खिड़की के बाहर खीरा ले गए, पानी डाल के उसको धोया, फिर पोछा, फिर ऊपर से सिर काटा, उसको गोदा, गोद के इसको झाग निकाला, झाग निकालने के बाद उसको छीला, छील के उसकी फाँकें बनाई, फाँकें उससे टॉवल में रखी, फिर उसके बाद जो उसमें नमक, मिर्च और जीरा बुरका, बुरक के जब वो पनिया पनिया गया तो उसे सूंघ सूंघ कर फेंक दिया। तो मेन क्या है, वो जो काटने के जो तरीका था उसे आपको यहाँ एक्सप्लेन करना है। नवाब साहब ने खीरों को अच्छी तरह से धोया और पोंछकर तौलिए पर रखा। जेब से चाकू निकाला और उससे दोनों खीरों के सिरे काटकर झाग निकाले और बहुत सावधानी से छीलकर फांकों को तौलिए पर तरीके से सजाया। फिर नवाब साहब ने खीरों की फांकों पर जीरा मिला, नमक, मिर्च, बुरका। तो ये जो पूरी प्रक्रिया उन्होंने खीरा छीलने और काटने की अपनाई थी, वो उनकी विशेषज्ञता को बताना था कि वो खीरे के बारे में कितनी नॉलेज रखते हैं कि हाँ, खीरा जो है उसके अंदर कड़वाहट निकालने के लिए उसे घिसा भी जाता है। प्रश्न संख्या छह है, नवाब साहब ने खीरा खाने की पूरी तैयारी की और उसके बाद उसे बिना खाए फेंक दिया। इस नवाबी व्यवहार पर टिप्पणी कीजिए। तो जैसे मैंने बताया कि वो एक नवाब थे जिनकी नवाबी जा चुकी है, ठीक है, अब उनके पास नवाबी है नहीं, लेकिन तब भी वो नवाब हैं। तो उस नवाबी शान को बनाए रखने के लिए उन्होंने इतने मेहनत से काटे हुए खीरे को भी सूंघ सूंघ कर फेंक दिया। कारण ये था कि उनके उनके सामने बैठा हुआ जो आम आदमी था उसने उस तुच्छ चीज़ यानी कि खीरे को खाने से मना कर दिया था। तो एक आम आदमी जिसे नकार दे, नवाब उसे कैसे एक्सेप्ट कर सकता है? तो ये उनकी नवाबी शान पर ठेस थी अगर वो उस खीरे को खा लेते, तो इसलिए उन्हें मजबूर होकर ये सारे कर्म करके खीरे को फेंकना पड़ा, क्योंकि ये उनकी झूठी शान दिखाने का तरीका था। नवाब साहब ने खीरा खाने की पूरी तैयारी की और उसके बाद उसे बिना खाए फेंक दिया। इस घटना के माध्यम से पतनशील सामंती वर्ग यानी कि नवाबी परंपरा की बनावटी जीवन शैली पर व्यंग किया गया कि मतलब वो सिर्फ दिखावे में यकीन करते हैं, वो जो एक नेचुरल चीज़, अरे आपको भूख लगी थी तो आपको खीरा खा लेना चाहिए था, ये एक नॉर्मल इंसान का एक नॉर्मल रिएक्शन है, लेकिन वो अपनी झूठी शान को दिखाना चाहते थे, बनावटी पने को दिखाना चाहते थे। नवाब साहब के मन में अहंकार की भावना थी, उनकी प्रतिक्रिया दिखावे और आडंबर से परिपूर्ण थी। इस घटना के माध्यम से नवाब साहब स्वयं को खानदानी तहजीब, नफासत और नज़ाकत आदि आडंबरपूर्ण सामंती वर्ग के प्रतिनिधि के रूप में प्रस्तुत करते हैं कि किस तरीके से एक सामंती वर्ग अपनी झूठी शान को बनाए रखने के लिए कुछ भी कर सकता है, वो दिखावा कर सकता है, बनावट कर सकता है। ये सारी चीज़ें यहाँ पर बयां की गई।
प्रश्न संख्या सात है, यद्यपि लेखक के मुंह में पानी भर आया फिर भी उसने खीरा खाने से इनकार क्यों किया? अब देखिए क्या था, जब लेखक हमारे पहुंचे तब नवाब साहब ने कोई रुख नहीं मिलाया। अब ठीक है, चलो रुख नहीं मिलाया तो नहीं सही। उसके बाद लेखक उन्हीं उन्हीं के सामने बर्थ पे बैठ गए। फिर थोड़ी देर बाद नवाब साहब ने कहा कि भाई खीरा नोश फरमाएंगे, तो उन्होंने मना कर दिया कि भाई मेरा हाजमा ठीक नहीं है, हम नहीं खाएंगे। चलिए ठीक है, यहाँ पे मैं लेखक ने मना कर दिया। लेकिन क्या हुआ उसके बाद जब उन्होंने मना कर दिया तो उसके बाद हमारे नवाब साहब ने पूरे खीरे काटने की जो प्रक्रिया थी उसे अपनाई। खीरे बढ़िया से सजे रखे, उनके ऊपर नमक मिर्च जीरा बुरका हुआ। उसको देखकर हमारे लेखक के मुंह में पानी आ गया, उनका मन किया खाने के लिए। ले फिर उसके बाद नवाब साहब ने पूछा क्या नोश फरमाएंगे, तो हमारे लेखक ने मना कर दिया। मतलब वो खाना चाहते थे, मुंह में पानी भी आया, लेकिन मना कर दिया। क्यों? क्योंकि भाई वो अपने आत्मसम्मान को बनाए रखना चाहते थे। एक बार अगर किसी चीज़ को खाने के लिए मना कर दिया है तो दोबारा उसी को खाने के लिए हम हामी कैसे भर सकते हैं, चीज़ ये थी। और दूसरा, नवाब साहब ने भाई उनको इग्नोर किया था स्टार्टिंग में, ये भी एक पॉइंट था। तो इस वजह से उन्होंने अपने आत्मसम्मान को बनाए रखने के लिए मुंह में पानी आया और खाने की इच्छा होते हुए भी उन खीरों को खाने से मना कर दिया था। नवाब साहब ने बहुत करीने से खीरे की फाकों पर जीरा मिले नमक और लाल मिर्च को ओ सुर्ख बुरक दी। नमक मिर्च छिड़क कर दिए जाने से ताजे खीरे की पनियाहत फांके देखकर लेखक के मुंह में पानी आ गया। वह उसे खाने के लिए उत्सुक था, परंतु वह नवाब साहब को पहले ही मना कर चुका था। जब उन्होंने पहले पूछा था तो नवाब साहब को मना कर चुका था। अतः वे अपने इनकार को बनाए रखने के लिए या आत्मसम्मान को बचाए रखने के लिए खीरे खाने को राजी नहीं होता कि भाई एक बार अगर हम किसी चीज़ को मना कर चुके हैं तो दोबारा उसके लिए कैसे हामी कर दें। तो उस आत्मसम्मान को बनाए रखने के लिए लेखक का मन होते हुए भी उन्होंने मना कर दिया कि मैं नहीं खाऊंगा। प्रश्न संख्या आठ है, लेखक नवाब साहब के जबड़ों के स्फुरण को देखकर क्या अनुभव कर रहे थे? ठीक है, ध्यान रखना, नवाब साहब के स्फुरण यानी कि देखो जब कोई चीज़ अच्छी होती है तो हमारे हमारे मुंह में क्या आता है, स्लाइवा आ जाता है, उसको खाने की इच्छा करने लगती है। अपने सामने खीरों को देखकर मुंह में पानी आने पर भी उन्हें खीरे खाने के लिए नवाब साहब के अनुरोध को स्वीकृत क्यों नहीं किया? तो लेखक नवाब साहब के जबड़ों को स्फुरण को देखकर, अब यहाँ पर उन्होंने आत्मसम्मान के लिए मना किया था, ठीक है ना, यही कारण था उन्होंने मना कर दिया था कि भाई हम नहीं खाएंगे। हाँ, तो देखिए लेखक नवाब साहब के जबड़ों के स्फुरण से ये जान गया था कि नवाब साहब खीरा खाने को लालायित हैं, यानी कि वो भी खीरा खाना चाहते हैं। लेखक नवाब साहब की असलियत भांप चुका था कि क्या है भाई, नवाब साहब ने इतने करीने से जो खीरे को काटा पीटा सब कुछ, इसका मतलब नवाब साहब खीरा खाना चाहते हैं। हाँ, अगर हमारे लेखक खीरा खा लेते तो नवाब साहब भी खीरा खा लेते, लेकिन हमारे लेखक का मन होते हुए भी उन्होंने मना कर दिया।
और जो उनके मैं जब जबड़ों के स्फुरण का मतलब होता है कि जब कोई चीज़ खाने की इच्छा होती है तो हमारे मुंह में एक स्लाइवा आ जाता है और उसको हम क्या करते हैं, बार बार नीचे की तरफ घोटना शुरू कर देते हैं, ऐसे ऐसे हैं, तो ऐसे करके यहाँ से हमें दिखाई देगा कि हमारा खाने की इच्छा है। तो उसके होते हुए भी जो है नवाब साहब ने वो सारे खीरे फेंक दिए थे। तो वही चीज़ यहाँ पर बताया, लेखक खीरा खाने को पहले मना कर चुका था, इसलिए मुंह में पानी आने पर भी आत्मसम्मान की खातिर वह खीरा नहीं खाया। और नवाब साहब के जबड़ों का स्फुरण बता रहा था कि वो भी खीरा खाना चाहते थे, उनका भी मन था खीरा खाने का। प्रश्न संख्या नौ है, लखनवी अंदाज कहानी के शीर्षक की सार्थकता पर संक्षेप में प्रकाश डालिए। अब इस कहानी का जो शीर्षक है वो दिया गया है लखनवी अंदाज। क्यों? क्योंकि इस पूरी कहानी में एक नवाब साहब के अंदाज को बताया गया है और वो नवाब साहब शायद लखनऊ के ही रहे होंगे। तो लखनऊ के नवाबों का जो अंदाज होता है, जो दिखावटीपन होता है, उसको बयां करने के लिए ही उन्होंने इस कहानी को लखनवी अंदाज दिया है। तो मेरे हिसाब से तो बिल्कुल सही उन्होंने जो है शीर्षक चुना है। लखनवी अंदाज कहानी का शीर्षक पूर्णतः सार्थक है, क्योंकि पूरा कथानक लखनऊ के रईस नवाब के खानदानी नवाबी अंदाज के प्रदर्शन को व्यक्त करता है कि लखनऊ के जो नवाब साहब हैं उनकी रईसी दिखावा किस तरीके से, पूरी कहानी में यही चीज़ बयां की गई है। आज भी वे लोग नवाबी छिन जाने के बावजूद झूठी शान व तौर तरीकों का ही दिखावा करते हैं। अभी नवाबी नहीं रही है, लेकिन वो शान और शौकत और दिखावा अभी तक बरकरार है। तो उसी को दिखाने के लिए उन्होंने ये पूरी कहानी बताई हमें, और जो इन्होंने शीर्षक दिया है वो बिल्कुल सही है, लखनवी अंदाज। प्रश्न संख्या दस है, लखनवी अंदाज पाठ के अनुसार बताइए कि नवाब साहब ने खीरे किस उद्देश्य से खरीदे थे, वे कितने खीरे थे और लेखक के उस डिब्बे में दाखिल होते समय वे किस स्थिति में रखे थे, इस दृश्य से किस बात का अनुमान किया जा सकता है। तो इसमें देखिए कई क्वेश्चन है। पहला है लखनवी अनुसार आपको बताना है कि नवाब साहब ने खीरे किस उद्देश्य से खरीदे थे। जाहिर सी बात है अगर उन्होंने खरीदे थे तो उनका उद्देश्य था उन खीरों को खाते हुए अपना टाइम पास करना, क्योंकि सफ़र लंबा था तो वो टाइम पास करने के लिए उन्होंने वो खीरे खरीदे थे कि हम इसको काटेंगे और खाएंगे। दूसरा है वे कितने खीरे थे, तो वो कितने खीरे थे, I think वो दो खीरे थे। फिर कितने थे, लेखक ने उस डिब्बे में दाखिल होते समय वो किस स्थिति में थे, वो एक टॉवेल के ऊपर रखे हुए थे, तौलिए के ऊपर। इस दृश्य से किस बात का अनुमान लगाया जा सकता है। ये जो भाई खीरे अगर हम लोग भी खरीदेंगे, उन्होंने पॉलीथीन में खरीदे ऐसे रख लिए या एक बैग में डाल लिए, लेकिन तौलिया बिछा के उसके ऊपर खीरा रखना बताता है एक नवाब के नज़ाकत और नफासत को, कि किस तरीके से वो हर एक चीज़ को सलीके से करने के आदी होते हैं।
नवाब साहब ने खीरे सफर का समय बिताने के लिए खरीदे थे। खीरे दो थे। लेखक के डिब्बे में दाखिल होते समय खीरे तौलिए पर रखे थे। इससे नवाब साहब की नज़ाकत और लखनवी संस्कृति का अनुमान लगाया जाता है कि लख जो नवाब होते हैं वो कितने नज़ाकत और नफासत वाले होते हैं। हम सिर्फ इसका अंदाज़ा लगा सकते हैं ये सारी चीज़ें देखकर। प्रश्न संख्या 11 है, लखनवी अंदाज पाठ के आधार पर बताइए कि लखनऊ के नवाबों और रईसों के बारे में लेखक की क्या धारणा है। लेखक ने भाई ये कहानी हमको इसी लखनवी अंदाज को बताने के लिए की है। तो ये जो नवाब होते हैं इनका जीवन कितना बनावटी और दिखावटी होता है ये बताने के लिए ही उन्होंने ये पूरा पाठ हमें रखा। यानी कि ये उन्होंने कहीं उनके साथ इस तरीके से कोई नवाब का पाला पड़ा होगा जो उन्होंने ये सारी चीज़ें देखी, तो उसी को बताने के लिए उन्होंने ये सारी चीज़ें रखी, यानी कि उन्होंने अपनी सोच को प्रकट किया है। लखनऊ के नवाबों और रईसों के बारे में लेखक की धारणा व्यंग्यपूर्ण और नकारात्मक है, यानी कि वो तंज करते हैं उनके इस बिहेवियर पर। वह उनकी जीवन शैली की कृत्रिमता यानी कि आर्टिफिशियल यानी कि दिखावा, दिखावे को पसंद नहीं करता। उसने आरंभ से ही डिब्बे में बैठे सज्जन को नवाबी नस्ल के सफा सफ़ेद पोश कहा है, यानी कि उन्होंने नवाब साहब नहीं बोला, उन्होंने क्या बोला, नवाबी नस्ल के सफ़ेद पोश। तो ये बात ही पता चल रही है कि उन पर व्यंग किया जा रहा है। किस पे? नवाब साहब पर व्यंग किया जा रहा है। वो ऐसे सभी लोगों पर एक तंज कसा जा रहा है। प्रश्न संख्या 12 है, नवाब साहब का कैसा भाव परिवर्तन लेखक को अच्छा नहीं लगा और क्यों? भाई देखिए क्या होता है, जब लेखक हमारे डिब्बे में पहुंचे तो उनको देखकर हमारे नवाब साहब को बिल्कुल अच्छा नहीं लगा। वो वहाँ पर अकेले रहना चाहते थे, लेकिन उनकी शांति में खलल पड़ गया। तो ये चीज़, सारे भाव उनके चेहरे पर साफ दिखाई दे रहे थे कि जैसे लगता है उनकी शांति में किसी ने व्यवधान डाल दिया हो। तो ये चीज़ होने के बाद उन्होंने बिल्कुल रुख नहीं मिलाया, कोई बात नहीं करी, कुछ नहीं। लेखक चुपचाप अपनी जगह पर बैठ गए। फिर उसके बाद एक बैक उनका भाव परिवर्तन हुआ और उन्होंने खीरे खाने के लिए पूछा। तो ये उन्होंने क्यों किया? क्योंकि वो खुद खीरा खाना चाहते थे, इसलिए उन्होंने खीरा खाने के लिए पूछा। हम्म तो देखिए क्या है, लेखक को डिब्बे में आया देखकर नवाब साहब ने असंतोष, संकोच तथा बेरुखी दिखाई, लेकिन थोड़ी देर बाद उन्हें अभिवादन कर खीरा खाने के लिए आमंत्रित किया। भाई जब वो बंदा आया था तो तुमने बिल्कुल उसको जो है अच्छे से ट्रीट नहीं किया, उसके बाद जो है तुम हाय हेलो कर रहे हो, बोल रहे हो खीरा खा लो।
लेखक को नवाब साहब का भाव परिवर्तन अच्छा नहीं लगा क्योंकि अभिवादन सदा मिलते समय होता है, यानी कि जब हम किसी से पहली बार मिलते हैं तो हम हाय हेलो करते हैं, और यहाँ तो मिले उनको काफ़ी देर हो चुकी थी, हो चुकी थी ना, तो फिर आपने पहले क्यों नहीं अभिवादन किया, अब आप अभिवादन क्यों कर रहे हैं और खीरा खाने के लिए पूछ रहे हैं। पहले अनदेखा करना और थोड़ी देर बाद अभिवादन औचित्यहीन है, यानी कि कोई मतलब नहीं रखता है। लेखक को लगा कि नवाब साहब शराफत और भ्रम जाल बनाए रखने के लिए उन्हें मामूली व्यक्ति की हरकत में लथेड़ लेना चाहते हैं, यानी कि वो ये दिखाना चाहते हैं कि भाई हम नवाब हैं और आप मामूली व्यक्ति हैं, तो पहले आपको रुख मिलाना चाहिए, लेकिन लेखक ने हमारे रुख मिलाया नहीं और बाद में नवाब साहब को खुद ही रुख मिलाना पड़ा। तो वो उस चीज़ को दिखाना चाह रहे थे, इसीलिए लेखक को वो समझ की मतलब हमारे लेखक को एक आम आदमी समझकर उसे इग्नोर करने वाली जो बात थी ये हमारे लेखक को बिल्कुल भी पसंद नहीं आई। इसीलिए उन्होंने बोला कि जो रुख परिवर्तन हुआ वो उनको अच्छा नहीं लगा। प्रश्न संख्या तेरह है, डिब्बा अनुमान के प्रतिकूल निर्जन क्यों नहीं था? अब ये लाइन हमारे लेखक ने क्यों कही? भाई हमारे लेखक ने सेकंड क्लास के डिब्बे का टिकट खरीदा ही इसलिए था क्योंकि उस समय सेकंड क्लास में ज़्यादा लोग सफ़र नहीं करते थे, तो वो एकांत चाहते थे क्योंकि वो नई कहानी का को सोचना चाहते थे। इसी एकांत के चलते उन्होंने सेकंड क्लास के डिब्बे का टिकट खरीदा और वो वहाँ पहुँच गए, लेकिन उनकी उम्मीद के जस्ट विपरीत वहाँ पे एकांत नहीं था। क्यों? क्योंकि वहाँ पे ऑलरेडी नवाब साहब बैठे हुए थे। तो इसीलिए उन्होंने बोला कि जो हमने अनुमान लगाया था कि सेकंड क्लास का डिब्बा निर्जन होगा, ये उनके अनुमान के जस्ट प्रतिकूल था, अर्थात वहां पर कोई मौजूद था। जब लेखक रेलवे स्टेशन पहुंचा तो उस समय गाड़ी छूट रही थी। लेखक सेकंड क्लास के एक डिब्बे को खाली समझकर दौड़कर उसमें चढ़ गया, क्योंकि सेकंड क्लास के डिब्बे में महंगे टिकट के कारण कम ही यात्री बैठते थे। किंतु वहां एक बर्थ पर लखनवी नवाबी अंदाज में एक सफेद पोश सज्जन सुविधा से पालथी मारे बैठे हुए थे, इसीलिए उसे डिब्बा अनुमान के प्रतिकूल लगा कि वो भाई वो सोच कर गए थे कि भाई निर्जन होगा, कोई नहीं होगा, हम आराम से बैठेंगे, लेकिन वहां पे कोई मौजूद था जो उनके अनुमान के बिल्कुल प्रतिकूल था। प्रश्न संख्या चौदह है, नवाब साहब ने अकेले डिब्बे में समय काटने के लिए क्या किया? लेखक के उस डिब्बे में आ जाने से नवाब साहब को क्या परेशानी हो रही थी? तो नवाब साहब ने अपना समय काटने के लिए खरीदे थे खीरे, कि भाई वो इत्मीनान से खीरे खाएंगे। अब खीरे होते हैं बड़ी ही तुच्छ चीज, अर्थात एक नवाब और वो खाए खीरा, तो ये बहुत चीज़ थी। अब हमारे लेखक जब आ गए तो उनको बड़ी ये परेशानी हुई कि भाई वो इतनी तुच्छ चीज़ कैसे एक नवाब होते हुए खा ले।
नवाब साहब ने अकेले समय काटने के लिए दो ताजे खरी-, खीरे खरीदे थे, जिन्हें अकेले में खाकर वह अपना समय काट सके। लेखक के उस डिब्बे में घुस जाने से अब नवाब साहब को यह परेशानी हो रही थी कि वह किसी सफ़ेद पोश के सामने उस अपदार्थ खीरों को किस प्रकार खाएं। तो अपदार्थ मतलब क्या होता है भाई, नवाब वो भी इतनी च-, तुच्छ चीज़ खीरा खाए, तो इसीलिए उसको क्या बोला गया, अपदार्थ चीज़। तो इतनी तुच्छ चीज़ एक नॉर्मल इंसान के सामने कैसे वो खा लें, ये उन्हें बड़ी दिक्कत हो रही थी। प्रश्न संख्या 15 है, हमने भी उनके सामने की बर्थ पर बैठकर आत्मसम्मान से आंखें चुरा ली। इस वाक्य से में किस आ-, आत्मसम्मान की बात कही जा रही है? अब भाई हमारे लेखक, जैसे आपको पता है कि जब आए पर डिब्बे में तो नवाब साहब थे। नवाब साहब उनका जब आंखें मिली तो नवाब साहब ने बिल्कुल भी रुख नहीं मिलाया। तो होता है ना भाई, जो एक व्यक्ति अगर अनजान मिला था अभिवादन होता है, उन्होंने कोई अभिवादन नहीं किया और जो है उन्होंने नहीं किया, उन्होंने आंखें चुरा ली। तो हमारे लेखक भी उन्हीं के सामने बर्थ पर बैठे और उनकी तरफ देखे ना, और उधर आंखें चुराकर वो दूसरी तरफ देखने लगे। अब यहाँ पर उन्होंने अपना आत्मसम्मान बनाए रखा कि भाई तुम अगर हमसे रुख नहीं मिला रहे हो तो हम ज़बरदस्ती तुमसे क्यों रुख मिलाएं। तो उस आत्मसम्मान को बनाए रखने के लिए उन्होंने अपनी आंखें नवाब साहब से नहीं मिलाई और वो बाहर की तरफ देखने लगे थे। जब लेखक रेल के सेकंड क्लास के डिब्बे में चढ़ा तो उसने नवाब साहब को पालथी मारे बैठे हुए देखा। लेखक को महसूस हुआ कि उनके अचानक इस डिब्बे में आ जाने से नवाब साहब की आंखों में एकांत चिंतन में विघ्न का असंतोष दिखाई दे रहा है। लेखक को भी ही अपना आत्मसम्मान बहुत प्यारा था, इसलिए उसने भी अपनी ओर से नवाब साहब से परिचय पाने का कोई उत्साह नहीं दिखाया कि मतलब कि ठीक है आपने नहीं मिलाया तो हम पूछ लेते हैं, हेलो जी आप कहाँ से आए हो, कहाँ जा रहे हो, एक नॉर्मल यात्री पूछ लेता है। लेकिन उन्होंने भी रुख नहीं मिलाया कि ठीक है आप मुझसे बात करने में इंटरेस्टेड नहीं है तो मैं क्यों करूं, तो मैं भी आपसे बात नहीं करूंगा। तो यही उनका आत्मसम्मान था जिसे उन्होंने बनाए रखा। प्रश्न संख्या 16 है, लेखक ने नवाब साहब को सेकंड क्लास के डिब्बे में बैठे देखकर क्या सोचा? अब एक नवाब सेकंड क्लास के डिब्बे में बैठा था तो हमारे लेखक ने उनके बारे में क्या सोचा? लेखक ने जब सेकंड क्लास के उस डिब्बे में नवाब साहब को बैठे देखा तो उसे से महसूस हुआ कि नवाब साहब भी शायद उनकी तरह एकांत में बैठकर यात्रा करते हुए अपना समय काटना चाहते होंगे। यानी कि जिस तरीके से हमारे लेखक एकांत में सफ़र करना चाहते थे, इसीलिए वो सेकंड क्लास में आए थे। तो हो सकता है नवाब साहब भी अकेले यानी कि एकांत में बैठकर अपने इस सफ़र को काटना चाहते थे।
लेखक को उस डिब्बे में आते देखकर उन्हें एक अपने एकांत में खलल यानी विघ्न पड़ता दिखाई दिया और लेखक को जब उन्होंने देखा कि हाँ वो आ चुका है डिब्बे में तो उन्हें अच्छा महसूस नहीं हुआ। क्यों? क्योंकि वो हाव भाव उनके चेहरे पे दिखाई दे रहा था कि भाई ये व्यक्ति आया है, मुझे अच्छा नहीं लग रहा है, तो वो एक विघ्न जो है उन्हें महसूस हो रहा था। उनके विचार में नवाब साहब इस बात से भी परेशान होंगे कि लेखक के रूप में कोई सफ़ेद पोश उन्हें सेकंड क्लास के डिब्बे में बैठकर खीरे खाते हुए देख लेगा। अब दूसरा जो थॉट उनके दिमाग में ये आया कि नवाब साहब ये भी सोच रहे होंगे कि भाई किस तरीके से एक नॉर्मल आदमी जो है मुझे जो सेकंड क्लास के डिब्बे में एक तो पहले देख ले और दूसरा खीरा खाते हुए देख ले, तो ये एक नवाब की शान पर एक धब्बा सा होगा। तो ये भी एक चिंता का विषय नवाब साहब के लिए रहा होगा। प्रश्न संख्या सत्रह है, नवाब साहब की असुविधा और संकोच के क्या कारण रहे होंगे? उनकी असुविधा और संकोच के क्या कारण रहे? नवाब साहब की असुविधा एवं संकोच के निम्न कारण रहे होंगे। पहला, नवाब साहब के सामने तौलिए पर दो खीरे रखे हुए थे। हो सकता है लेखक के कारण वह खीरे जैसी अपदार्थ वस्तु का शौक करते देखे जाने से संकोच में हूँ। <coughs> सॉरी, तो यहाँ पर उनका जो पहला संकोच ये रहा होगा कि भाई एक मामूली इंसान के सामने एक नवाब होते हुए मैं ये नॉर्मल सा जो है खीरा कैसे खा सकता हूँ। तो पहला संकोच उनके दिल, दिलो दिमाग में ये रहा होगा। दूसरा, नवाब साहब ने किफ़ायत यानी कि मितव्ययिता के विचार से सेकंड क्लास का टिकट खरीद लिया होगा और अब यह नहीं चाहते हों कि शहर का कोई सफ़ेद पोश उन्हें सेकंड क्लास के डिब्बे में सफ़र करता देखे। अब क्या है, नवाब जैसे भाई नवाब हैं, बहुत बड़े हैं, उनके पास पैसा बहुत होता है, तो वो लोग अगर चलते हैं तो फर्स्ट क्लास के डिब्बे में चलते हैं। लेकिन यहाँ नवाब साहब क्या थे कि ये बैठे थे सेकंड क्लास में, तो उन्होंने ये सोचा होगा अरे नवाब होते हुए सेकंड क्लास में बैठे हैं, यानी कि वो क्या नवाब साहब ने टिकट खरीदा कि भाई इतना पैसा क्यों बर्बाद किया जाए फर्स्ट क्लास का, चलो सेकंड क्लास में बैठ जाते। अब एक जो है शहर का एक नॉर्मल बंदा मुझे यानी कि नवाब को सेकंड क्लास के डिब्बे में देख ले, दूसरा संकोच ये कि भाई वो तो नवाब हैं तो उन्हें तो फर्स्ट क्लास में सफ़र करना चाहिए, और जाकर ये किसी और को बता देगा तो भाई मेरी शान पे ठप्पा लग जाएगा। दूसरा संकोच उनके पास ये रहा होगा। प्रश्न संख्या अट्ठारह है, शुक्रिया, इस वक्त तलब महसूस नहीं हो रही है, मैदा भी जरा कमजोर है, किबला शौक फरमाएं। वाक्य में किस भाषा की शब्दावली प्रयुक्त हुई है और क्यों? ये जो है ना उर्दू भाषा की शब्दावली है जो बेसिकली लखनऊ में बोली जाती है, ठीक है, ध्यान रखिए। तो ये कौन से एरिया की है? ये लखनऊ के नवाबों की थोड़ा सा जो शब्दावली रहती है वैसा ही है।
प्रस्तुत वाक्य में लखनऊ की नवाबी भाषा एवं उर्दू शब्दावली का प्रयोग किया गया है। लेखक ने नवाब साहब को उन्हीं की नवाबी भाषा में उत्तर देते हुए इस प्रकार की भाषा का प्रयोग किया। तो जो नवाबी लोग जो इस तरीके की भाषा बोलते हैं, हमारे लेखक ने उसी भाषा में हमारे नवाब साहब को उत्तर दिया। किबला शौक फरमाइए, तो ये जो किबला जैसा शब्द है ये उर्दू का शब्द है, शौक फरमाना जो है ये उर्दू का है। तो ये सभी चीज़ें जो हैं वो उर्दू शब्दावली है और लखनऊ के नवाबों द्वारा बोली जाती है। प्रश्न संख्या 19 है, नवाब साहब ने खीरे में नमक आदि बुरक कर कर क्या किया? अब क्या था, उन्होंने पूरा खीरा काटा, नमक मिर्च और जीरा बुरका और बुरकने के बाद उसे थोड़ी देर के लिए पनियाने के लिए छोड़ दिया, यानी कि हल्का सा जो है वो जूसी हो जाए। अब उसके बाद उन्होंने खीरा उठाया, मुंह तक लाए, पूरा सूंघा और सूंघ के ले जाके खिड़की के बाहर फेंक दिया। तो ये पूरी प्रक्रिया आपको यहाँ बतानी है। नवाब साहब ने खीरे में जीरा मिला नमक आदि बुरक कर लेख लेखक से खाने के लिए पूछा, किंतु उनके द्वारा विनम्रता पूर्वक मना कर देने पर नवाब साहब ने अपनी सतृष्णा आंखों से नमक मिर्च के संयोग से चमकते खीरे की फांकों की ओर देखा। कि मतलब जब नमक मिर्च छिड़का तो उन्होंने एक बार नवाब हमारे लेखक से फिर पूछ लिया कि भैया खा लीजिए, तो उन्होंने मना कर दिया कि हम नहीं खाएंगे। वो उन्होंने अपने आत्मसम्मान, भाई खीर लेखक का भी खाने का मन था लेकिन उन्होंने मना कर दिया क्योंकि उन्हें अपना आत्मसम्मान बचाए रखना था। फिर दूसरी तरफ उन्होंने क्या किया, अब लेखक ने तो मना कर दिया, अब हमारे नवाब साहब की नज़रें थी उन खीरों पे जो पूरी तरीके से पनिया चुकी थी। अब उनका भी जो है वो अंदर से इच्छा कर रही थी कि हम भी इन खीरों को खाएं। फिर उन्होंने क्या किया, चमकती खीरे की फांकों की ओर देखा। खिड़की की बाहर देखकर उन्होंने एक दीर्घ श्वास लिया, यानी एक लंबी सांस ली और खीरे की एक फांक उठाकर होंठों तक ले गए और फांक को सूंघ कर खिड़की से बाहर फेंक दिया। और इस तरह उन्होंने सारी ही फांके एक एक करके उठा के लाते, सूंघते और सूंघ के खिड़की के बाहर फेंक दिया करते। तो ये काम उन्होंने पूरे दोनों खीरों यानी कि सभी फांकों के साथ किया। प्रश्न संख्या 20 है, नवाब साहब ने खिड़की के बाहर देखकर दीर्घ श्वास क्यों लिया? अब उन्होंने से भाई उन्होंने खीरे जब सारे काट लिए, सब कुछ हो गए, लेखक से पूछा, लेखक ने मना कर दिया। अब उन्होंने खीरों की तरफ देखा, खीरे बड़े अच्छे लग रहे थे, खाने की इच्छा कर रही थी क्योंकि उनके अंदर भी जो है स्फुरण हो रहा था। लेकिन अब क्या किया जाए, अब सामने वाले ने मना कर दिया, अब चाहते हुए भी हम खीरा खा नहीं सकते। तो मन पर पत्थर रखने जैसा जैसे वह होता है, सांस लंबी सांस लेकर छोड़ा। तो वो जो सांस थी वो क्या था, खीरों के त्याग का अफसोस था। तो देखिए क्या है, नवाब साहब ने जब खीरे की फांकें बनाकर उन पर जीरा मिला नमक और लाल मिर्च की सुर्ख बुरक दी तो वह उसे खाने की कल्पना करके एक आनंदित हो उठे। इसके बाद उन्होंने उन फांकों को बड़ी हसरत से देखा और अपने डिब्बे की खिड़की के बाहर देखकर लंबी सांस ली, जिससे वह अपने अंदर की सांस को बाहर छोड़ अपने को तरोताज़ा बना सके, यानी कि एक तरीके से अपने मन को तैयार कर सके कि ये खीरे जो इतने अच्छे लग रहे हैं अब ये तुम्हें खाने नहीं हैं, तुम्हें क्या करना है, इनको फेंकना है। क्यों? क्योंकि सामने बैठे आदमी ने उसे खाने से मना कर दिया। तो अपने आप को रिफ्रेश करने के लिए, यानी तरोताज़ा करने के लिए कि नहीं, उनके माइंडसेट में अभी क्या चीज़ थी कि उन्हें खीरा खाना है, लेकिन अब वो अपने आप को तरोताज़ा यानी कि रीसेट कर रहे हैं कि अब मुझे ये खीरे नहीं खाने और फेंकने हैं। तो उसी के लिए इन्होंने दीर्घ श्वास ली थी। प्रश्न संख्या 21 है, अचानक ही नवाब साहब ने खीरे की फांकों को खिड़की से बाहर फेंकना क्यों शुरू कर दिया? आखिर उन्होंने जब इतने जतन करके खीरे काटे थे तो आखिर उन्होंने क्यों फेंक दिए? खा लेते भाई, उन्होंने फेंके क्यों? जब नवाब साहब ने लेखक से खीरा खाने का आग्रह किया तो लेखक ने खीरा खाने से यह कहकर इनकार कर दिया कि इसे खाने से मैदा अर्थात आमाशय कमज़ोर होता है, यानी कि उनका पेट ठीक नहीं है, हम नहीं खाएंगे। अब नवाब साहब ने भी लेखक की बात मानकर खीरे और जीरे, ये नमक मिर्च और नमक और मिर्च बुरकी हुई फांकों को नाक के पास ले जाकर सूंघा और उसके स्वाद का काल्पनिक आनंद ले लिया और खाने के स्थान पर उन्हें अपने डिब्बे की खिड़की के बाहर फेंकना शुरू कर दिया कि भाई हमारे लेखक ने मना कर दिया कि भाई ये पेट पर जो है जोर डालता है, इसलिए उन्होंने भी कहा कि भाई हम भी नहीं खाएंगे, पेट पर जोर डालता है। लेकिन बेसिकली जो उसके पीछे की हिडन बात यही थी कि वो इस अपदार्थ चीज़ को जिसे खाने के लिए एक नॉर्मल इंसान ने मना कर दिया, मैं नवाब होते हुए क्यों खाऊं, इसीलिए उन्होंने सारी फांकों को बिना खाए सूंघ सूंघ के खिड़की के बाहर फेंक दिया। प्रश्न संख्या 22 है, नवाब साहब खीरे खाने की तैयारी और इस्तेमाल से थक कर लेट गए। इस पंक्ति में निहित व्यंग स्पष्ट कीजिए। अब उन्होंने क्या हुआ, एक नवाब हैं, ठीक है, नवाब लोग ज़्यादा काम वाम नहीं करते हैं, बहुत ही नाजुक से होते हैं, ज़रा सी चीज़ों में थक जाते हैं। अब यहाँ नवाब साहब ने बहुत सारा काम कर लिया, उन्होंने कीड़े को धोया, छीला, काटा, रगड़ा, नमक मिर्च लगाया, उसके बाद सूंघ सूंघ के फेंक दिया। तो इतने काम में ही वो बेचारे थक गए। तो यहाँ पर जो व्यंग किया गया है, मतलब थक कर लेट गए, अर्थात यहाँ पर नवाबी लोगों की नज़ाकत के बारे में बताया गया है कि वो कितने हल्के से काम में ही थक जाते हैं, तो ये उन पर व्यंग किया गया है। क्योंकि वो लोग एक्चुअली क्या है ना कि वो लोग शारीरिक श्रम बिल्कुल नहीं करते, और यहाँ पर उन्होंने क्या कर लिया, उन्होंने इतना काम कर लिया, वो तो काल्पनिक काम भी कर रहे थे, सूंघ रहे थे खाली।
प्रस्तुत पंक्ति के माध्यम से लेखक ने नवाब साहब पर यह व्यंग किया है कि नवाब साहब ने पूरे जोर शोर से खीरों को धोया, काटा, झाग निकाला, फांक बनाकर जीरा मिला हुआ नमक और लाल मिर्च बुरकाई, परंतु झूठी शान में आकर फांकों को मात्र सूंघ कर ही फेंक दिया और फिर पेट भर जाने की कृत्रिम अभिनय किया कि भाई खाली सूंघ सूंघ के ही मेरा पेट भर गया, तो उसका एक दिखावा वाला अभिनय किया। इन सब वास्तविक शारीरिक श्रम एवं काल्पनिक स्वाद लेने के बाद नवाब साहब मानसिक रूप से संतुष्ट दिखाई देने की कोशिश कर रहे थे। तो थक कर लेट जाने का तात्पर्य यहाँ था कि हाँ, जो मैंने काम किया वो अच्छा था, सही है, मैं इससे संतुष्ट हूँ, ये चीज़ वो दिखाना चाहते थे, इसलिए ये सारा काम उन्होंने किया। तो ये एक तरीके से व्यंग है उन लोगों पे जो दिखावटी जीवन जीते हैं। प्रश्न संख्या 23 है, जब नवाब साहब ने खीरा खाया ही नहीं तो उनकी ओर से डकार का शब्द किस प्रकार सुनाई दिया। अब देखिए क्या होता है, बेसिकली पेट भर जाता है तो डकार आती है, ठीक है, बर्ब जिसे हम बोलते हैं। तो लेकिन यहाँ तो नवाब साहब ने खाया ही नहीं, उन्होंने तो सूंघ सूंघ कर सारा फेंका। तो यहाँ पर डकार सिर्फ ये प्रदर्शित करने के लिए दिया ली गई थी कि हाँ, मैंने जो कर्म किया वो संतुष्टि भरा है, यानी कि वो जो काम करने के लिए मैंने खीरे खरीदे थे, अर्थात अपनी भूख मिटाने के लिए, वो एक्चुअल में काम कर गया। तो देखिए क्या है, नवाब साहब ने खीरे की फांकों पर जीरा नमक लगाया, उन पर मिर्च बुरक दी। उसके बाद उन्होंने सूंघ सूंघ कर उन फांकों को एक एक करके अपने डिब्बे की खिड़की के बाहर फेंक दिया, क्योंकि लेखक ने खीरे को स्वास्थ्य के लिए हानिकारक बताया था। खीरे को ना खाने पर भी केवल उसे सूंघ लेने से ही नवाब साहब को परम संतुष्टि हो गई। इसी कारण खीरा ना खाने पर भी उनकी ओर से डकार का शब्द सुनाई दिया। अर्थात उन्होंने ये चीज़ बताई कि खीरा खाने के बाद ज़रूरी नहीं है पेट भरे, उन्हें संतुष्टि हुई इस चीज़ को प्रकट करने के लिए उन्होंने वो डकार ली कि हाँ, मैं संतुष्ट हूँ जो काम मैंने किया है। प्रश्न संख्या 24 है, लेखक के ज्ञान चक्षु किस प्रकार खुल गए। उन्होंने कहा जब बिना खाए, अब उन्होंने खीरे तो खाए नहीं, बिना खाए जब उसे फेंक दिया और फेंक के एक भरे पेट की डकार ली, तो उसी प्रकार बिना पात्र, बिना किसी घटना के कहानी भी हो सकती है। जब बिना खाए डकार हो सकती है तो कोई कहानी जो है वो बिना पात्र और घटना के भी लिखी जा सकती है। तो ये तो पॉसिबल नहीं है ना कि कोई भी कहानी हो उसमें कोई ना कोई पात्र, कोई ना कोई घटना तो होगी तभी कहानी होगी, है ना। तो इस तरीके से उनके ज्ञान चक्षु खुले। जब लेखक ने नवाब साहब को खीरे को सूंघने मात्र से ही अपना पेट भर लेने और परम संतुष्टि पाने के बाद डकार लेते सुना, तो उनके ज्ञान चक्षु यह सोचकर खुल गए कि यह तो बड़े आश्चर्य की बात है।
कि किस, कि किसी प्रिय खाद्य वस्तु को बिना खाए ही परम संतुष्टि पाई जा सकती है तो डकार भी ली जा सकती है। यदि ऐसा है तो पात्र, घटना आदि की अनुपस्थिति में कहानी भी लिखी जा सकती है। यानी कि जो हमारी चीज़ प्रिय है मैं उसे खाए बिना ही संतुष्टि प्राप्त कर सकता हूँ, अगर डकार ले सकता हूँ, तो उसी तरीके से बिनी, बिना घटना, बिना किसी पात्र के कहानी भी लिखी जा सकती है। प्रश्न संख्या 25 है, ये कहानी नवाब साहब के माध्यम से नवाबी परंपरा पर व्यंग है, स्पष्ट कीजिए। बात सही है कि ये पूरी कहानी उन सभी लोगों के ऊपर, सिर्फ नवाबी परंपरा में उन सभी लोगों के ऊपर व्यंग है जो अपना जीवन दिखावे में बिताते हैं कि हम शो ऑफ करेंगे, हमारे पास है कुछ नहीं, लेकिन क्या है, शो ऑफ करने में सारा जीवन बिता देते हैं। ऐसे लोगों पर सटीक व्यंग है। लेखक ने इस कहानी के माध्यम से समाज के पतनशील सामंती वर्ग और उनकी बनावटी जीवन शैली पर व्यंग किया है। जिनका पतन हो चुका है, जो जीवन शैली समाप्त हो चुकी है, तब भी वो अपनी बना उस सारी शान शौकत को दिखाने के लिए झूठा बनावट भरा जीवन जीते हैं। नवाब बनावटी जीवन शैली अपनाने में यकीन करते हैं और इसी में अपना पूरा जीवन बिता देते हैं कि नहीं हम नवाब हैं, हम नवाब हैं, ये करना चाहिए, वो करना चाहिए, जबकि नवाबी उनके पास रही नहीं तो वो नवाब काहे के। तो उस दिखावे के लिए वो अपना पूरा जीवन व्यतीत कर देते हैं। उन्हें जीवन के यथार्थ और कड़वी सच्चाइयों से कोई मतलब नहीं होता है, यानी कि जीवन में क्या चीज़ सही है, क्या गलत है, क्या ज़रूरी है, इससे कोई मतलब नहीं होता। ऐसे व्यक्तियों को समाज में कहीं भी देखा जा सकता है। तो सिर्फ हम ये बोलें कि नवाब ही ऐसे होते हैं तो ऐसा हम नहीं कहेंगे। हमारे आसपास ऐसे बहुत से लोग हैं जो सिर्फ दिखावे भरी ज़िंदगी जीते हैं। तो ये सिर्फ नवाबों पे व्यंग नहीं होकर उन सभी लोगों पर व्यंग किया गया है जो अपनी झूठी शान शौकत को बनाए रखने के लिए जो है दिखावा करते रहते हैं। तो यहाँ पर हमारा ये चैप्टर का मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस खत्म हुए। तो lucknowi andaaz चैप्टर जो है वो बहुत ही सीधा और सरल सा है, लेकिन बहुत सारी चीज़ें उसके पीछे हिडन हैं, उनको हमने समझाया भी आपको जब हम पाठ समझा रहे थे तो हमने उसको समझाया, और ये सारी चीज़ें जो हिडन हैं वो क्वेश्चन के माध्यम से आपके सामने रखी भी गई, आपने ये मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस में देखा भी और सारी चीज़ें मैंने क्लियर करी। तो यहाँ पर कोई ज़रूरी नहीं है कि काव्य खंड में ही जो पंक्तियाँ लिखी हैं उसके पीछे कोई हिडन चीज़ होती है। बहुत सारी चीज़ें गद्य में भी होती हैं जो सामने लिखी जा रही हैं और उसके पीछे जो छिपी होती है, जैसा कि इस चैप्टर में हमने देखा है, जो मैंने आपको पूरी तरीके से क्लियर किया। तो इसी तरीके से आप प्रैक्टिस करिए, आपके एग्जाम्स की तैयारी बहुत ही फटाफट हो जाएगी। तो नेक्स्ट जो चैप्टर है इसके बाद एक कहानी यह भी लेकर आऊँगी मैं नेक्स्ट वीडियो में। Thank you for watching, bye bye.